दोस्तो मैं सित्यन एहमद दोस्तो आप सभी को हैपी इंडिपेंडेंडे की हार्थिक सुपकामना है बहुत बहुत शुपकामना है दोस्तो आज हैपी इंडिपेंडेंडे है यानि की 15 अगस्त आज के दिन हमारा देश आजाद हुआ था लेकिन हमारा देश तो आजाद है ल स्वतंत्र दिवस के दिन गर्टंत्र दिवस मनाएंगे 15 अगस्त तो बाब जी आज 15 अगस्त है आज पे दिन स्वतंत्र दिवस मनाते हो गर्ट संत्र दिवस नहीं इन बाबस दिए पोगोट सारे कमेंट आये थे और आप लोग भी मुझे कमेंट करके कमेंट वक्स में बताना कि इन बाबा जी को ऐसा करना चाहिए या फिर नहीं अब बाबा पहाड़ी इलाखों में घूमने का स्टॉक होता है तो आप इस वक्त पहाड़ी इलाखों में ना जाएं क्योंकि पहाड़ी इलाखों में मौल बहुती ज़्यादा खराब है अभी शिमला के अंदर बारिस की बजहे से बार आ गए और वहाँ पर काफी ज़्यादा लोगों को नुक्सान हो और काफी ज़्यादा लोगों की मौत भी हो गए और उत्तरखंड में भी यही मौल है पहाड़ फट रही है बादल फट रही है और आंधी तूफान आ रहा है इस वक्त मोहल बहुत ज़्यादा खराब है हिमाचल परदेश का उत्रखंड का और मिला के अंदर इन जगाओं पर हाहकार मचा हुआ है पहाड़ों के उपर इस वक्त आप लोग पहाड़ी जगाओं पर पहाड़ वाले इलाके में ना जाएं क्योंकि पहाड़ों के उपर इस वक्त हाहकार बना हुआ है वो कभी भी फिसल सकते हैं बादल फट सकते हैं और मौसम कभी भी बिगड़ सकता है इसलिए आप लोग जातर पहाड़ी इलाके और अभी हिमाचल परदेश में एक बहुत बड़ी खबर आ रही है कि हिमाचल परदेश में एक शुब मंदर के अंदर काफी जादा लोग थे और वो बिलकुल खचाखच भरा हुआ था थोड़ी सी भी जगा कदम रखने की वहां पर नहीं थी कभी वहां पर उपर से एक पहा फिलाल आप लोग उत्रक्षण जैसी हिमाचल जैसी नैनिताल वगारा इस जगाँ पर ना जाएं क्योंकि इन जगाँ पर इस बार महल बहुत ही ज़्यदा खराब चल रहा है अगर आपने कोई प्लैनिंग कर रही है तो आप उसको बंद करने कैंसल करने क्योंकि वहां पर म सुशीशी स्वतन्त्य दिवस मनाएं और आप लोगों भी हार्थि क्थ एपई इंडिपेंडेंडेंच देरहाने कि स्वतन्त्य दिवस 15 अगस्त की हार्थिक सुपकाम नाइं